Hello and welcome to Knowledgist. और आज की इस एडिशन में हम बात करेंगे Rajasthan High-court के जोधपुर बेंच का एक मोनुमेंटल जजमेंट जो IBPS रिलेटेड स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बहुत ही यूजफुल डिसीजन है। आगे चल के उनके लिए एक गुड न्यूज भी बनने वाला है। So let's talk about it. But before I start, I must give my heartfelt congratulations to the entire team of aspirants, those who fought the legal battle. We at Knowledgist also tried to convince, uh, the, uh, respected banks and NABARD at that point of time, but no result. But I'm very happy today that these people fought the case and finally won the battle. But it is half won, and I will be analyzing with all of you what is the implications of this judgment, इस जजमेंट के बाद क्या होगा और इस जजमेंट में है क्या वैसे जिसके लिए हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं। जिस टाइम ये वैकेंसी विड्रॉल हुआ था उस टाइम हमने भी बोला था कि ये इलीगल है। वैकेंसी नंबर लास्ट मिनट में विड्रॉल हुआ था, तो इसके चलते we were not happy because हमारे भी जो रिजल्ट्स रेशियो थे वो कम हो गए थे, क्योंकि अगर ये सारे पोजीशंस फिलअप होते तो Knowledgist के तरफ से और भी बहुत सारे स्टूडेंट क्वालिफाई करते। चलिए, हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए भी आशा है, क्योंकि इस बार अगर इन लोगों को मिलता है selection, if they are posted we will get some more numbers. But ये हमसे और आपसे बढ़कर ये जजमेंट है, क्योंकि आगे चल के कोई बैंक ऐसा नहीं करेगा। और ये जजमेंट स्केल 2 2020 के लिए है, मगर इसका इम्प्लीकेशन अगर कोई दूसरा छोटा सा केस भी फाइल करता है, 2021 में भी जो हुआ था, इशू वैकेंसी विड्रॉल, उसके ऊपर भी असर आएगा। स्केल 3, अदर पोजीशंस, स्केल 1, ओ ए, बाकी जिस भी लेवल में वैकेंसी विड्रॉल कभी भी हुआ है लास्ट मिनट में, उसके लिए ये एक आई ओपनर केस हो सकता है। तो कोर्ट ने केस शुरू किया था, उसमें IBPS को जब पूछा गया, IBPS ने साफ शब्दों से शब्दों में बोल दिया कि ये मेरा लुकआउट नहीं है, वैकेंसी नंबर रिपोर्ट करना और वैकेंसी फिल करना बैंक का काम होता है। हमें जितने लोगों के लिए बोला जाता है हम उतने लोगों का करते हैं। बीआरकेजीबी ने लास्ट मिनट में वैकेंसी विड्रॉल कर लिया था, इसके चलते हमने अलॉटमेंट नहीं दिया। जब यही बात बीआरकेजीबी को पूछा गया, बीआरकेजीबी ने बोला कि यस हमने रिक्रूट किया था, हमने रिक्रूटमेंट के लिए नंबर्स बोले थे, अच्छा खासा वैकेंसी रिपोर्ट किया था, मगर लास्ट मिनट में हमारे स्पॉन्सर बैंक ने मना कर दिया, तो उसके चलते हमने लिया नहीं। मगर स्पॉन्सर बैंक ने कब मना किया? स्पॉन्सर बैंक ने लास्ट मिनट में मना किया। चलिए मैं आपको ले चलता हूँ वो पेज जहाँ पे बीआरकेजीबी के लर्नेड काउंसिल यानी कि एडवोकेट ने बात रखा है कि 18 12 2020 to withhold the recruitment process under CRP of RRBs. ठीक है, बीआरकेबी ने, बीआरकेजीबी ने 22/12 को, यानी कि 22 दिसंबर रिजल्ट अनाउंस होता है नॉर्मली 1 जनवरी को, 1 जनवरी मतलब 8 दिन पहले ही मना कर दिया कि स्पॉन्सर बैंक ने हमें मना किया है। IBPS को बोला कि हमारे लिए एलिजिबल स्टूडेंट्स मत दो, यानी कि लास्ट मिनट में, ठीक है। और उसके चलते जो वैकेंसी अप्रूव हुआ था that stood cancelled. But BRKGB ने ये बोला कि नाबार्ड ने हमें आगाह किया था कि इंटरवेनिंग पीरियड में लास्ट मिनट में वैकेंसी विड्रॉल के रिपरकशंस खराब हो सकते हैं, ठीक है, तो इसीलिए हमने फिर से वैकेंसी रिपोर्ट किया डेटेड 14/1/2021 को। लास्ट मिनट में जो वैकेंसी विड्रॉल ही हुआ है, नाबार्ड ने 14/1/2021 को बोला कि ये वैकेंसी विड्रॉल इलीगल है, इसके रिपरकशंस खराब हो सकते हैं। तो 5/2/2021 को बीओबी परमिटेड, जो उनका स्पॉन्सर्ड बैंक है बैंक ऑफ बड़ौदा, उसने परमिट किया आरआरबी को फिर से या फिर वो vacancy backlog vacancy fill up करने के लिए, ठीक है। IBPS को उन लोगों ने सेम 5 फरवरी को मेल किया कि हमारे जो सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं 126 in scale 2 in other positions हमें रिक्रूट किया जाए। मगर उस टाइम जो अभी तक बोल रहा था IBPS की मैं सिर्फ और सिर्फ रिक्रूटमेंट ही करता हूं, उसने मना कर दिया कि मैं और नंबर नहीं दे सकता क्योंकि मेरे मेरिट लिस्ट फील्ड है, उसी आधार पर कम सीट के आधार पर हमने अलॉटमेंट किया हुआ है, हमारा सारा मैथ गड़बड़ा जाएगा, कैलकुलेशन गड़बड़ा जाएगा, अ, क्योंकि प्रेफरेंस क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड होता है आरआरबी के पोस्टिंग बहुत सारे बैंक्स होते हैं, प्रेफरेंस के अनुसार पोजीशन, पोजीशंस मिलते हैं, अ, प्रेफर, प्रेफर्ड बैंक मिलता है स्टूडेंट्स को, एस्पिरेंट्स को, तो उन लोगों ने मना कर दिया, ठीक है। मगर बैंक को अंदेशा हो गया था इसका रिपरकशंस कुछ खराब होने वाला है, कोर्ट में केस हो सकता है, इसीलिए उसने फिर से बोला एक महीने के बाद, एक महीने 5 दिन के बाद, मगर तभी आरआरबी ने नहीं लिया। तो इसके ऊपर फटकार मिला है IBPS को। IBPS को बोला गया है कि आप तुरंत ही वैकेंसी को फिल कीजिए। मैं आपको बोलता हूं ये अके-, अकेला एक बैंक नहीं है जिसका वैकेंसी, अ, विड्रॉल हुआ था, 2 साल से हो रहा है, सारे बड़ौदा स्पॉन्सर्ड आरआरबीज का हो रहा है। और not only 126 candidates to get reallotment in scale 2, क्योंकि ये स्केल 2 वालों ने ही फा-, फाइल किया था। अगर बाकी पोजीशंस मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे पोजीशंस बहुत, अ, थे हमारे, मैं एक सेकेंड आपको दिखाता हूँ पोजीशंस। स्केल 1 में 196, ऑफिस असिस्टेंट 200, Officer scale two 126, officer scale 324, ये वैकेंसीज फिल हो सकते हैं। और अगर एक छोटा सा केस फाइल किया जाए, अभी जो कोर्ट, कोर्ट ने समन किया है वो है कि आप 2021 के मेरिट लिस्ट के ऊपर पुराना मेरिट लिस्ट निकाल के उन 126 लोगों को पोस्टिंग दीजिए। तो इसके ऊपर एक छोटा सा रीट पिटीशन फाइल करना बाकी है। एक छोटा सा रीट पिटीशन अगर फाइल होता है तो बाकी जो बैंक्स हैं वो भी रिक्रूट करेंगे और बाकी स्केल्स में भी रिक्रूटमेंट होगा। तो जिन लोगों का प्रेफरेंस था Baroda UP, other Baroda sponsored RRBs, वो भी फाइल, रिट पिटीशन फाइल कर सकते हैं, आ, वो भी केस को आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि bank is ready to fill. मैंने आपको हमेशा बोला था bank is in a dire need of man power. तो ऐसे में उनको अगर मौका मिल रहा है वो आप लोगों को ले लेंगे, मगर the ball is in the court of IBPS. मेरा सुबह कुछ लोगों से बात हुआ है, those who are in touch with IBPS, IBPS इस किस तरह से इस चीज को कैलकुलेट करेगा, क्योंकि अगर पूरे मेरिट लिस्ट को चेंज किया जाएगा, लोग तो ऑलरेडी ज्वाइंड है, ऐसे में मुश्किल हो सकता है। बाकी लोगों को अगर प्रेफरेंस मिलेगा, जिन लोगों का फास्ट प्रेफरेंस था बड़ौदा यूपी, बड़ौदा राजस्थान, उन लोगों के लिए भी मुश्किल हो सकता है। वो लोग कहीं तेलंगाना में, कहीं पे दूसरे जगहों पे काम कर रहे हैं, तो उनके लिए क्या किया जाएगा उसको लेके IBPS में मंथन चल रहा है इस ऑर्डर को लेके, या फिर इस ऑर्डर के ऊपर एक फिर से एक पिटीशन फाइल करने का भी सोचा जा रहा है, मगर पिक्चर अभी क्लियर नहीं है। मगर जॉब तो मिलेगा ही मिलेगा, 126 लोगों को पोस्टिंग मिलेगा, क्योंकि बैंक ने जो मेन रिक्रूटमेंट करने वाला है उसने हाथ खड़ा कर दिया है। ऐसे स्थिति में जॉब मिलना लाजमी है। और and this is a good news for those banks who are, uh, who are cancelling their, uh, vacancies in the last minute. आगे ऐसा नहीं होगा, इसको एक मोनुमेंटल जजमेंट के तरह सर्व किया जाना चाहिए। बैंक्स को ये समझाना चाहिए कि आप रिपोर्ट करके कैंसिल नहीं कर सकते। बाकी जिन सालों में हुआ है, बाकी जिन पोजीशंस में हुआ है, उसमें भी फिलअप हो सकता है, subject to someone file the writ petition. मैंने अपने जितने भी लीगल फ्रेंड्स हैं उन लोगों के साथ भी इस केस को लेकर डिस्कशन किया है आज, क्योंकि बहुत दिनों से मेरे पास मैसेजेस आ रहे थे इसको लेके बात करने के लिए। तो बस एक रिट पिटीशन की देरी है, बाकी लोगों को बेसिक डेफिनेटली जॉब मिलेगा 2020-21 को लेके। धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए। और आपको तो पता है Knowledgist is the only platform for professional banking segment, and in any exam we produce 80% plus successful students. So don't forget or don't hesitate to subscribe us. Thank you once again for being with us. Thank you for your time, love and support.